नमस्कार, आप देख रहे हैं RJ न्यूज़ और मैं आपके साथ सिमी दानी। सौ सौ चूहे खाकर बिल्ली हज को चली। जी हाँ, कुछ ऐसा ही कहना है मुख्यमंत्री बघेल का भारतीय जनता पार्टी द्वारा देश भर में निकाले जाने वाली स्नेह यात्रा के संबंध में। भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय कार्य समिति की बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पार्टी को स्नेह यात्रा निकालने की सलाह दी, जिस पर तीखा हमला करते हुए मुख्यमंत्री बघेल ने कहा कि भाजपा देश भर में आग लगाकर स्नेह यात्रा निकालेगी। बैकुंठपुर में पत्रकारों से बातचीत में मुख्यमंत्री बघेल ने कहा कि राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत बार बार सामने आकर लोगों से शांति की अपील कर रहे हैं, लेकिन प्रधानमंत्री और गृह मंत्री देश के सामने आकर शांति की अपील नहीं करते। मुख्यमंत्री ने कहा कि देश में आग लगाने के बाद स्नेह यात्रा निकालने का क्या औचित्य है। आगे बघेल कहते हैं कि उदयपुर की घटना की जितनी निंदा की जाए कम है, अपराधियों को कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए। बघेल ने केंद्र सरकार पर आरोप लगाया कि लोगों का ध्यान बटाने के लिए सरकार इस प्रकार के कृत्य करवा रही है। वहीं महाराष्ट्र की स्थिति पर बोलते हुए बघेल ने कहा कि अब वहां छापे नहीं पड़ेंगे। IT, ED और सीबीआई के दफ्तर वहां से उठाकर झारखंड, छत्तीसगढ़, राजस्थान, पश्चिम बंगाल और साउथ के राज्यों में ले जाए जाएंगे। वहीं रमन सिंह के बयान कि कांग्रेस को अग्निपथ योजना नहीं समझ में आ रही है तो क्लास लगाने पर पलटवार करते हुए मुख्यमंत्री बघेल ने कहा कि भाजपा नेता पहले अपने बेटों को अग्निपथ में भेजें। अभी तक के लिए बस इतना ही। आगे की खबरों के लिए आप जुड़े रहिए RJ न्यूज़ के साथ। नमस्कार।